नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा चैनल AdmissionWala पर। आजकल आप बहुत ही सुन रहे होंगे कि ऑनलाइन प्रॉक्टर्ड एग्जामिनेशन होगा, ऑनलाइन तरीके से एग्जामिनेशन होगा, एमसीक्यू टाइप का एग्जामिनेशन होगा। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ उनकी तैयारी करें, सिर्फ महाराष्ट्र स्टेट की नहीं, बाहर के भी बहुत सारे यूनिवर्सिटी जो एग्जामिनेशन तैयारी कर रही है, फिर जो एग्जामिनेशन लेने वाले हैं आने वाले समय में, तो जनरली वो ऑनलाइन तरीके से ही उसको प्राधान्य दे रहे हैं, ऑनलाइन तरीके से ही लेने की कोशिश कर रहे हैं। उसमें प्रॉक्टर्ड टेक्नोलॉजी या प्रॉक्टर्ड तरीके से, ई प्रॉक्टर बोलेंगे उसे, ऑनलाइन प्रॉक्टर्ड बोलेंगे, तो उस तरीके से एग्जामिनेशन लेने की कोशिश कर रहे हैं। तो चलिए देखेंगे कि ये ऑनलाइन एग्जामिनेशन कैसे होते हैं, प्रॉक्टर्ड एग्जामिनेशन कैसे होते हैं, उनमें क्या-क्या स्टेप्स हो सकती है, उसमें कैसे टेक्नोलॉजी का यूज़ होता है। जल्दी से थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन जुटाने की कोशिश करेंगे, हालांकि बहुत ही डिटेल सारा ऑनलाइन मटेरियल अवेलेबल है। आज इस वीडियो में हम सिर्फ मोटे-मोटे तौर पर ही देखेंगे कि हमें जब जो सामना आप करना है एग्जामिनेशन का, क्या-क्या स्टेप्स हो सकती है, कैसे-कैसे एग्जामिनेशन हो सकता है। तो चलिए करते हैं वीडियो में शुरुआत। दोस्तों पहले हम देखेंगे कि, अ, ऑनलाइन प्रॉक्टर्ड एग्जामिनेशन एक क्या होते हैं। तो जनरली उसमें ए और, अ, एम एल जैसे टेक्नोलॉजीज़ का, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग जैसे टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ कर कर बहुत सारे कंपनीज ने उनके मॉडल ऑलरेडी इस्टेब्लिश कर दिए हैं। बहुत दिनों से ये चल रहा है ऑनलाइन प्रॉक्टर्ड एग्जामिनेशन का। जनरली ये ट्रेडिशनल हमारे, अ, शिक्षण पद्धति में अभी उसे इंट्रोड्यूस कर दिया कोविड नाइन्टीन की वजह से, नहीं तो पिछली कुछ एग्जामिनेशन, अ, इस प्रकार से ऑलरेडी होती थी। बहुत सारे कंपनी ने इस टेक्नोलॉजी को उसमें दिन ब दिन उसमें बेहतरी लाई है और आपको एक नियंत्रित, अ, नियंत्रित वातावरण में आपको टेक्नोलॉजी का यूज़ करके ऑनलाइन एग्जामिनेशन का मौका प्रदान करते हैं। आपको आपके एग्जामिनेशन हॉल जैसा ही बाकी का ट्रीट होता है, आप पर नज़र रखी जाती है और आपको उस नियंत्रित, अ, इन्वायरमेंट में आपको एग्जामिनेशन देना पड़ता है। तो उसके लिए, अ, बहुत सारी कंपनीज ने उनके, अ, एप्लीकेशंस डेवलप किए हैं और उसी में से किसी का इन, अ, यूज़ पर करके आपकी एग्जामिनेशन ली जाएगी। अ, दूसरी बात है कि ई प्रॉक्टर, आपको इन्विजिलेटर होगा कोई तो आप पर नज़र रखने वाला होगा, उसका ज़्यादा काम नहीं होगा, बहुत सारा काम टेक्नोलॉजी करेगी। उसे अलर्ट पहुंचाना, आप क्या कर रहे हैं, आप, आप पर नज़र रखी जाएगी, आपकी हर हलचल पर नज़र उसमें रखी जाएगी और उसका, अ, ए आई की मदद से उसको अलर्ट भेजे दिए जाएंगे और इन्विजिलेटर का काम कम होगा, ह्यूमन इंटर, इंटरफेयर थोड़ा सा कम होगा, ज़्यादा टेक्नोलॉजी काम करेगी। ऑनलाइन आप जब एग्जामिनेशन दे रहे होंगे तो टेक्नोलॉजी वो सब एनालाइज करके जो प्रॉक्टर होगा, जो इन्विजिलेटर होगा, उसे, अ, आपकी हलचल के पूरा रिपोर्ट उसके पास जाता है और उसके ऊपर वो डेटा प्रोसेस करके कोई निर्णय ले सकता है। तो ये एक बात है कि आप ऑनलाइन एग्जाम दे, दे सकते हो और आप पर नज़र रखी जाएगी ऑनलाइनली। हो सकता है कि आपको इंटरफेस मतलब कंपनी कंपनी वाइज बहुत सारे कंपनीज ने इसका इंटरफेस उनके इनको एप्लीकेशन निकाले हैं। ऑनलाइन एग्जामिनेशन का तरीका होगा लेकिन इंटरफेस अलग अलग हो सकता है। तो हो सकता है कि आपकी विद्यापीठ, आपका कॉलेज, आपकी जो भी एग्जामिनेशन एजेंसी होगी, उन्होंने जिसको ये कॉन्ट्रैक्ट दिया है या फिर जिन्होंने ये डेवलप की है सिस्टम, उनके सिस्टम के अनुसार इंटरफेस थोड़ा सा अलग हो सकता है। लेकिन ये एक सिंपल फंडा है, आपको ऑनलाइन लॉगिन करना है, आपकी पहचान देनी है, ऑनलाइन एग्जामिनेशन देना है, उसके कुछ गाइडलाइंस होंगे, वो उसको फॉलो करना है और एग्जामिनेशन देना है, बस इतना सा ही है। आगे देखेंगे हम कि प्रॉक्टर्ड एग्जाम कैसे होते हैं, तो उनकी स्टेप्स जनरली थोड़ी सी हम जानने की कोशिश करेंगे। तो हो सकता है कि आपको टेक्निकल साधनों की उपलब्धता के बारे में आगाह किया जाए, चेक किया जाए एग्जामिनेशन के पहले कि आपके पास वो जो टेक्निकल रिक्वायरमेंट है वो आपके पास है या नहीं है, या फिर उसके बाद डिसाइड किया जाएगा आप एग्जामिनेशन के लिए काबिल हो या नहीं हो, आपका इन्वायरमेंट कैसा है, आपके पास फ्रंट कैमरा वाला डिवाइस है, लैपटॉप है, उसका साउंड काम कर रहा है, उसका कैमरा काम कर रहा है। तो इस सारे बातों का इंस्पेक्शन और स्टडी या फिर उसकी उपलब्धता चेक की जा सकती है पहले स्टेप स्टेप में। दूसरी बात है कि यूज़र यूज़र वेरिफिकेशन का एक फीचर इसमें होता है। प्रॉक्टर टाइप एग्जामिनेशन में कौन एग्जाम दे रहा है इसका वेरिफिकेशन होता है और ऑनलाइन इन्विजिलेटर तय करेगा कि हाँ जिन जिन्होंने एग्जामिनेशन फॉर्म भरा है वही एग्जामिनेशन दे रहा है, वही बंदा लॉगिन हो गया है। तो इसमें वेरिफिकेशन की एक स्टेप हो सकती है। आगे हम देखेंगे तो एग्ज़ाम, फिर जब एग्ज़ाम कंडक्ट शुरू होगी तो एग्जामिनेशन के पहले आपको हो सकता है कि आपकी पोजीशन आपको रिकॉर्ड की जाए, आपकी आँखों की पोजीशन, आपके हाथों की पोजीशन रिकॉर्ड की जाए, और उसके बाद एग्जामिनेशन अलाउ हो। एग्जामिनेशन के दौरान भी आप पर नज़र रखी जाएगी। आपको हो सकता है आपको बताया जाए कि आपके रूम का 360 डिग्री व्यू पहले बताए, आप दिखाए, कोई अनवांटेड ऑब्जेक्ट तो नहीं है रूम में, आपके हाथों की हालचाल कैसे कीबोर्ड से हट तो नहीं रहा है ज़्यादा, आपकी आँखों की मूवमेंट भी रिकॉर्ड की जा सकती है कि आप इधर उधर देख रहे हैं, कुछ आप ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये ए आई बेस जितने जितने आगे आगे जैसे जैसे दिन जाएगी, जैसे जैसे ये डेवलपमेंट होता जा रहा है, तो ये छोटी छोटी बातें भी वो आपका बिहेवियर, आपकी हालचाल, वो सब नोटिस करके इन्विजिलेटर को ये सब रिपोर्ट भेजता है, ताकि वो अलर्ट भेजता है कि ये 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 इस यूज़र की हालचाल है वो सामान्य नहीं है। तो फिर वो आपको ऑनलाइन चैट के थ्रू बता सकता है कि आप मुझे ये दिखाइए, आप मुझे ये नहीं लग रहा है तो आप मुझे आपके कैमरे के थ्रू मुझे पूरा व्यू दिखाइए। अगर आप उसमें सफल नहीं होते तो हो सकता है कि आपको एग्जामिनेशन से वहाँ पे बंद कर दिया जाए आपका एग्जामिनेशन। तो जो नियम है, जिस जो भी नियम आपको दिए जाएंगे उसके अनुसार आपका एग्जामिनेशन रन होगा। तो जैसे कि हमने बात की निगरानी की, आपके आप पर आपके जो डिवाइस का कैमरा होगा, आपके डिवाइस का जो माइक होगा, उससे आप पर निगरानी रखी जाएगी, बैकग्राउंड पर कोई हलचल तो नहीं है, आपके कोई अनवांटेड साउंड तो आप नहीं इंट्रोड्यूस कर रहे हो, कोई आ नहीं रहा है, आप किससे बात कर रहे हो, तो ये सारी बातों का ऑनलाइन निगरानी रखी जाएगी। और जितना हो सके उतना आपको वो जो बंद कमरे वाला जो फील है या फिर जो एग्जामिनेशन हॉल का फील है वो देने की कोशिश करेंगे ऑनलाइन। और सबसे लास्ट में होता है कि रिजल्ट प्रोसेस। जनरली बहुत सारे सॉल्यूशन ऐसे कि एग्ज़ाम होने के बाद फिर इन्विजिलेटर उसे डेटा को प्रोसेस करेगा और उनके तब बाद में रिजल्ट लग जाएगा और बाद में जो रिजल्ट प्रोसेस का एंड होता है उनकी तरफ से हो जाता है। तो जनरली इतनी सिंपल स्टेप्स में आपका एग्जामिनेशन हो सकता है। यूज़र वाइज, डेवलपमेंट वाइज थोड़ा सा इसमें बदलाव हो सकता है, लेकिन जनरली ये स्टेजेस में आपका एग्जामिनेशन हो सकता है। थोड़ी सी बात करेंगे कि ऑनलाइन प्रॉक्टर्ड एग्जाम की विशेषताएं क्या होती है। तो पहले एक विशेषता होती है जैसे कि हमने कहा कि आइडेंटिटी चेक, कौन एग्जाम दे रहा है। जनरली ऑनलाइन एग्जामिनेशन में ये वेरिफिकेशन होता नहीं है, लेकिन प्रॉक्टर टाइप के एग्जामिनेशन में ये वेरीफाई होता है कि जिसने एग्जामिनेशन फॉर्म भरा है या फिर जो स्टूडेंट है वही एग्जामिनेशन दे रहा है या नहीं, इसकी पुष्टि हो जाती है। इन्विजिलेटर उसकी पुष्टि करता है और उसके कैमरे के थ्रू, जो आपके डिवाइस का फ्रंट कैमरा होगा उसके थ्रू आपकी पुष्टि की जा सकती है। और आइडेंटिटी चेक ये एक विशेषता है इस प्रकार के एग्जामिनेशन में होती है। बैकग्राउंड मूवमेंट की भी एक स्टेप आपको होगी, बैकग्राउंड कैमरा चलता होगा, कैमरे की निगरानी आपके आसपास होगी। बीच बीच में आपको कहा बोला जा सकता है कि आप व्यू दिखाइए 360 डिग्री, कोई अनवांटेड मूवमेंट आपके पीछे होती है, कोई दूसरा चेहरा तो नहीं नज़र आता है, इस पर वो हमेशा नज़र रखता है एप्लीकेशन और उसका फीडबैक हर वक्त आपके इन्विजिलेटर के पास जाता है। मॉनिटरिंग की जाती है एग्ज़ाम के दौरान आप पर निगरानी, जैसे कि हमने बात की पहले भी कि आपके जो डिवाइसेस के आ, कैमरा है, माइक है, उसके द्वारा असामान्य हलचल, आवाज़ पर निगरानी रखी जाती है और उसके टाइम टू टाइम अलर्ट भेजने की विशेषताएं इस प्रॉक्टर टाइप के एग्जामिनेशन सॉल्यूशन में होती है। दूसरी बात करेंगे तो अनफेयर मीन्स के बारे में बात करेंगे तो हर वक्त जैसे कि हमने बात की, इसमें आपको एक एग्जामिनेशन हॉल का फील देने की कोशिश करते हैं तो विविध तकनीक का उपयोग करके स्टूडेंट भी ये तो जनरली मुझे तो लगता है ज़्यादा सर्च करते होंगे कि कैसे ऑनलाइन एग्जाम में प्रॉक्टर टाइप के एग्जाम में कैसे धोखा दिया जाए, कैसे ये किया जाए, कैसे एग्जामिनेशन सॉल्व करते समय किया जाए। लेकिन उसके बजाय कंपनीज भी ये ढूंढते रहती है कि किस किस प्रकार से या फिर तकनीक जो डेवलपर है वो भी वो तकनीक एआई का इस्तेमाल करते हैं कि जैसे कि उसमें ये बात आती है कि बॉडी लैंग्वेज उसकी सामान्य बॉडी लैंग्वेज से हट गया है, वो ज़्यादा हलचल हो रही है, आपकी आंखें और हाथ की असामान्य मूवमेंट को भी वो नोटिस करके आप पर नज़र रखी जा सकती है। तो आ, कम से कम कॉपी हो और आपको जो, जैसे कि मैंने बार बार ये मैं बोल रहा हूँ, एग्जामिनेशन हॉल जैसा ही एग्जामिनेशन घर से कंडक्ट हो, उसका पूरा उन्होंने उस पर काम किया है, काम कर रहे हैं, उसमें अपडेट्स आते जा रहे हैं। तो जनरली थोड़े से हमने उसमें देखे कि क्या-क्या उसमें हो सकता है और भी बहुत सारे बातें इसमें हो सकती है। तो जितना हो सका उतना जायज़ा हमने ले लिया। हो सकता है कि इन बातों का आपको जब आप आएगी एग्जामिनेशन बहुत ही जल्द तो उसका उपयोग हो, इसलिए मैंने वीडियो बनाया। रुकते हैं यहाँ पे, फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। जाते जाते मेरी एक सिंपल सी छोटी सी रिक्वेस्ट है आप स्टूडेंट से, प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसे छोटे छोटे महत्वपूर्ण अपडेट के लिए मेरे साथ आप जुड़े रहिएगा। Thank you.